राहु देवता, राहु देव नीच हो या पाप प्रभाव में हो तो करें ये उपाय। राहु का रत्न गोमेद है, परंतु ये तभी पहनना चाहिए जब राहु कुंडली में शुभ प्रभाव दे रहे हो, क्योंकि इनकी राशियाँ नहीं है तो इनकी हम लॉर्डशिप नहीं देख पाएँगे राहु केतु की। तो इनका हमें ये देखना होगा कि राहु कौन सी राशि में बैठे हैं और किस तरह के प्रभाव कुंडली में दे रहे हैं। अगर अच्छे प्रभाव हैं राहु के तो डेफिनेटली आप राहु का रत्न गोमेद पहन सकते हो, अदरवाइज थोड़ा अवॉइड करना ही बेहतर होगा। राहु भगवान शिव के परम भक्त हैं, अतः जब राहु ग्रह परेशान कर रहे हैं तो शिव जी की आराधना करनी चाहिए, शिवलिंग पर जल अभिषेक करना चाहिए। पक्षियों को प्रतिदिन बाजरा या सतनाजा खिलाएँ। ओम रा राहवे नमः मंत्र का जप प्रतिदिन एक माला यानी 108 बार करें। एक नारियल, 11 साबुत बादाम काले वस्त्र में बांधकर बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। बुधवार के दिन ये कर सकते हैं और शनिवार के दिन कर सकते हैं, शाम के समय करने हैं। भोजन में लहसुन, प्याज और मसूर ना लें, इससे भी राहु ग्रह के दोष में अंतर पड़ता है। अपने घर में पूजा स्थल में राहु यंत्र की स्थापना करें, रोज इसकी पूजा करें, इससे आपको काफी फायदा मिलेगा। यहाँ पर मैं राहु यंत्र कह रहा हूँ, राहु देवता की मूर्ति या फोटो नहीं लगानी है क्योंकि वो घर में हम नहीं लगाते हैं। इनका यंत्र आप अपने घर में लगा सकते हो, उसकी पूजा कर सकते हो, लेकिन राहु देवता की मूर्ति या जो फोटो है वो सिर्फ मंदिर में या जहाँ पर नवग्रह स्थापित होते हैं वहीं लगाई जाती है। आप किसी के घर में राहु देवता या शनि देवता या केतु देवता की मूर्ति नहीं देखोगे, इसलिए इनका यंत्र आप लगा सकते हो। शनिवार के दिन कोई को रोटी खिलाएँ, इसके साथ ही गरीबों को चावल खिलाएँ, इससे राहु ग्रह के दुष्प्रभाव कम होते हैं।